नमस्कार, Bhoomi IAS में आपका स्वागत है। करीब छह साल बाद अंततः चुनावी बॉन्ड का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ आगामी 31 अक्टूबर को सुनेगी। 2017 में बजट प्रस्तुत करते हुए सरकार ने इसे फाइनेंशियल एक्ट के रूप में मनी बिल कहकर पारित करवाया था। तत्कालीन वित्त मंत्री ने इस कानून का उद्देश्य चुनावी फंडिंग की धुंध साफ कर इसे पारदर्शी करना बताया था, लेकिन इसने धुंध को और गहरा कर दिया। कानून के अनुसार कोई भी व्यक्ति या संस्था एसबीआई द्वारा जा, जारी बॉन्ड खरीद कर दलों को दे सकती है। ना तो दाता को बताना होगा कि उसने किस दल को बॉन्ड दिए, ना ही दल को बताने की मजबूरी होगी। चूंकि एसबीआई इस इसे जारी करती है, लिहाजा सरकार को पता रहता है कि किस कॉरपोरेट ने किस दल को कितना फंड, यानी ना तो वोटर को पता चलता है ना ही विपक्षी दलों को, लेकिन सरकार जब जा, सब जान सकती है। आरटीआई से पता चला कि भाजपा को इन पाँच वर्षों में, यानी कि 2018 से जब बॉन्ड कानून की अधिसूचना जारी हुई, तब से 90 परसेंट बॉन्ड मिले हैं और इनमें 90 परसेंट सबसे ऊपर के बॉन्ड यानी कि 1 करोड़ रुपए प्रति बॉन्ड थे। यानी कॉरपोरेट ने ही इसमें धन दिया। कानून में बदलाव कर दान की सीमा खत्म कर दी गई, जिससे कोई भी कंपनी कितनी भी बड़ी राशि तक दान दे सकती है। दूसरा, भारत में रजिस्टर्ड विदेशी कंपनियां भी असीमित बॉन्ड खरीद सकती हैं। चुनावी बॉन्ड बिना किसी अधिकतम सीमा के एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, एक लाख रुपए, दस लाख रुपए और 1 करोड़ रुपए के गुणांकों में जारी किए जाते हैं। भारतीय स्टेट बैंक इन बॉन्ड को जारी करने और भुगतान करने के लिए अधिकृत बैंक है। लगभग ये बॉन्ड जारी करने की तारीख से पंद्रह दिन तक वैध रहते हैं, यानी कि पंद्रह दिन तक इनको यूज़ किया जा सकता है। ये बॉन्ड एक पंजीकृत राजनीतिक पार्टी के निर्दिष्ट खाते में ही जमा किए जा सकते हैं। बॉन्ड किसी भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक है उसके द्वारा जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर के महीने में प्रत्येक 10 दिनों की अवधि हेतु खरीद के लिए उपलब्ध होते हैं।
एक व्यक्ति या तो अकेले या अन्य व्यक्तियों के साथ संयुक्त रूप से बॉन्ड खरीद सकता है। चुनावी बॉन्ड की खरीद के माध्यम से राजनीतिक दलों को बीस हजार रुपये से कम का योगदान देने वाले दाताओं को अपना पहचान विवरण जैसे पैन आदि देने की आवश्यकता नहीं होती। चुनावी बॉन्ड योजना का प्रमुख उद्देश्य भारत में चुनावी फंडिंग में पारदर्शिता लाना था। सरकार ने इस योजना को कैशलेस डिजिटल अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रहे देश के चुनावी सुधार के रूप में वर्णित किया था। चुनावी बॉन्ड योजना की मुख्य आलोचना ये की जाती है कि ये अपने मूल विचार यानी चुनावी फंड फंडिंग में पारदर्शिता लाने के ठीक विपरीत काम करता है। उदाहरण के लिए आलोचकों का तर्क है कि चुनावी बॉन्ड की गुमनामी केवल जनता और विपक्षी दलों तक ही सीमित होती है, लेकिन सरकार सब जानती है। दोस्तों, किसी और दिन किसी दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।